इस बात को बोलते हैं कि अगर कोई भी वेक्ति इंडिया के अंदर इस बिजनिस को स्टार्ट करता है तो 101% उस वेक्ति को करोड़पती बनने से कोई भी नहीं रोप सकता है दोस्तो इस बिजनिस के इतने ज़़ा बेनिफीट्स है इतने ज़़ा फायदे हैं सारी चीज़ आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है सारे पुरूप्स मिलने वाले हैं दोस्तो आप इस बिजनिस को तीन तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं अगर कोई भी वेक्ति आपके एरिया में इस बिजनिस को स्टार्ट कर रखता है तो आप उसके बाद जाकर के बाद चित कर सकते हैं उससे पता कर सकते हैं अगर आपके असपास के एरिया में कोई भी वेक्ति इस बिजनिस को नहीं करता है तो आप गूगल पर सर्च करके इंडिया के इंदर जो भी विक्तिस बिजनिस को करता है तो mostly लोगों की लिस्ट आपके पास में आ जाएगी तो आप मुआप पर जाकर इसके बारे में पता कर सकते हैं हैंडेट वन परसेंट आपको यकीन हो जाएगा कि मैं जो भी बाते आप लोगों को बता रहा हूं आज वो सारी बाते बिल्कूल सत्य हैं अगर हम इस प्रोड़क का बिजनिस करते हैं तो हमें करोड़पती बनने से कोई नहीं रोप सकता है सारी चीचे अपकी क्लियली फाइग हो जाएगी अगर आप एक पर किसी से बातचित करेंगे किसी से पता करेंगे तो हैंडेट वन परसेंट आपको संतुष्टी मिलेगी और आपका इस प्रोड़क का बिजनिस भी करेंगे दोस्तो जो प्रोड़क आज मैं बता रहा हूं आप इसको तीन तरीके से बिजनिस करते हैं लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रोड़क क्या है दोस्तो मैं बात कर रहा हूं ड्रेगन फूर्ट की ड्रेगन फूर्ट एक ऐसा भूट है जिसके डिमांड इंडियन मार् देश की बड़ी बड़ी कंपनिया बड़ी बड़ी डोक्तर्स वाली कंपनी आपके पास में खुछ से चल कर गए आएगी और इस प्रोड़क को ले करके भी जाएगी दोस्तों इसकी डिमांड बहुत जादा है और इसके जो बेनीफिट्स हैं वो हम आपको आगे बताने वाला हुँ ऐसे बेनीफिट्स हैं जो इंसान की जान को भी बचा देता है दो बहुत ही जादा फाइदे बन यह बिजनिस आपके लिए होने वाला है सबसे पहला तुम आपको तरीका बता देता हूँ अगर आप इस business को start करते हैं dragon fruit के business को start करते हैं तो आप इसकी खेती करके भी इसका business कर सकते हैं पहला option आपके पास में agriculture का है आप इसकी खेती कर सकते हैं दोस्तोंगर हम बात करें इसकी खेती करके तो मार्त्र 18 महीनी के अंदर इसका पेड तयाब हो जाता है और ये आप पूफ्रूट देने लग जाता है तो अब इसकी खेती करके भी अच्छा खासा मुनाबब़ कमा सकते हैं अगर आप इसके फूट्स को खेती करने के बाद sell करेंगे तो 300 रुपए से लेके 500 रुपए तक मार्केट में आसानी से पर केजे के साथ से इसे sell कर सकते हैं बड़ी बड़ी मट्यों के इंदर आप इसे सैल कर सकते हैं दूसरा तरीका दूस्तो यह है अगर आप ड्रेगन फूट करिदने के बाद में इसका जुस्त प्रोवाइड करवाने के बाद भी आप इससे अच्छा खासा फैसा कमा सकते हैं लेकिन juice के लिए आपको एक बड़े सहर के अंदर जाना होगा क्योंकि local area के अंदर तो dragon food के बारे में लोग जानते ही नहीं है तो उसका juice पेने की तो अलग बात होती है तो आप इसका जो juice होता है उसको online order करके भी market में sell कर सकते हैं लोगों को एक बार पता चल जाएगा तो 100% आप इसके बहुत अच्छा कासम होना पर कमा सकते हैं तीसरा जो option आता है मेरे लिए सबसे best option है और आपके लिए भी सबसे best option होने वाला है दोस्तो अगर हम dragon fruit के powder बना करके market में sell करते हैं तो 1 kg powder के उपर आपको 4400 रुपए का profit होता है 4,440 रुपए 1 kg powder market के अंदर अभी sell हो रहा है जिसकी इतनी ज़्यादा demand है अगर आपने एक बार product डाल दिया तो मातर 5 मिंट के अंदर आपका product sell हो जाएगा मातर 5 मिंट के अंदर इससे ज़्यादा time नहीं लगेगा दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर आप इसका powder बनाना चाहते हैं तो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि dragon fruit का powder आप कैसे बना सकते हैं लेकिन उससे पहले बता दू अगर आप इसका powder बना कर market में sell करना चाहते हैं इसका business करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको dragon fruit खरीदना होगा Dragon fruit आप बड़ी बड़ी सबजी मंडियों से खरीद सकते हैं वहां से अगर आप नहीं करीदना चाहते हैं आप जा नहीं सकते हैं तो आप इंडिया माट की विबसेट के तुरूर ओल्लाइन ओडर करके भी ड्रेगन पूट घर पर मंगवा सकते हैं वहां पर आपको 280 रुपए से लेके 3.5 रुपए तक आपको आसानी से होल सेल रेट के अंदर अवलेबल हो जाता है तो वहां से मंगवा कर आप इसका पाउडर बना सकते हैं पाउडर का तरीका मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ और इसकी खेती के बारे में मैं आप इसकी खेती करके कैसे आप इसे अच्छा गासा मुना पर कमा सकते हैं सारी जानकरी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है तो दोस्तो पाउडर अगर आप बनाना चाहते हैं तो पाउडर बनाने के लिए आपको जिसे मार्केट में आप सेल करते हैं तो GST नंबर और F लेना अनिवारी है अपको इस दोनों चीज़े तो कमपसरी होती है हर बिजनिस के अंदर तो यह सारी चीज़े लेने के बाद याप इसे मार्केट में एक बड़े लेवल पे सेल कर सकते हैं तो देखते हैं दोस्तो इसका पाउडर कैसे तियार हो जाए और एग्रिकल्चर को खरीदना होता है खरीदने के बाद में हमें उसको ऊपर से बिलकुल काट लेना है उसका जो चिलका होता है वो पूरी तरह से हट जाता है अब इसको एक चमच की सायता से इसका जो ऊपर का हिस्सा होता है इसको भी साइड में निकाल करके रख देना है अब देख सकते हैं आपके सामने ये अलग से निकल करके तयार हो गया है अब आपको simply क्या करना है इसको छोटे छोटे पीसेज के अंदर आपको काट लेना है थोड़ा सा बारी काट लेना है अब चक्कू या फिर कैंची की इसाब से आप इसे बिल्कूल बारी काट सकते हैं काटने के बाद में आपको simply इसको क्या करना है वो हम आगे वीडियो में दिखाने वाले हैं तो सबसे पहले आपको mixi ले लेनी है mixi के अंदर आपको पूरी तरह से grind कर देना है अब देखिए ये grind हो रहा है ग्रेंड होने के बाद में बिल्कूल ये juice की तरह से हो गया है ठीके अब हमें क्या क झारे से सूक जाता है तो बिल्कुल पापड की तरह देखने को नजर आएगा इसको अब हमें वापिस से grindir के अंदर डालना होता है grinder के अंदर डालने के बाद में ये इसका powder हो जाता है उसके बाद में हमें इसे चलने की साइथा से चछान लेना होता है जो कि हम आपको दि पूरी तरशे पाउडर बन जाता है इस एपिसोड को घ्यान से देखे क्योंकि आज हम आपको एक ऐसे फल के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में जानकर आप हैरान रहे जाएंगे अजीज सा दिखने वाले इस फल में हैरत कर देने वाले गुण मौजूद हैं तो चलिए बताते हैं आपको क्या है ड्रेगन फूट का रास आम तोर पर भारत में किसान पानी और फसल के बरबाद होने के कारण बरबाद हो जाते हैं यही वज़ा है कि अब ज्यादतर किसान दूसरे रोजगार और कुछ अलग किसमे की खेती बारी की ओर रुख कर रहे हैं जिसमें मुनाफ़ा ज्यादा से ज्यादा हो सके ऐसे में अगर देश के किसान इस विदेशी फल की खेती शुरू करते हैं तो उन्हें काफी फायदा है क्योंकि दुनिया भर में इस फल की मांग इसके गुणों के चलते लगातार बढ़ रही है ड्रेगन फूट नाम का ये फल आम तोर पर थाइलेंड, चाइना और मलीशिया में होता है लेकिन अब कुछ लोग इसे भारत में भी उगाने लगे हैं उत्रप्रदेश के कौशामभी में इस खेती से साथ किसानों को फायदा हुआ है जो इस बात का प्रमाण है कि इस फल की खेती में महनत कम लगती है और दाम भी अच्छा मिलता है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि किसानों ने ये एक फल करीब 200 रुपे में बेचा है इस फल की खास बात ये है कि इसका पौधा 18 महिने में ही फल देने लगता है इसके पेड में काटों के चलते इसे जानवर भी नहीं खाते हैं वहीं इसके नाजुक होने के कारण इस पेड को पिलर का सहारा देना होता है बस बाकी इसका पौधा 50 रुपे में मिलता है और इसमें गोबर की खाद इस्तिमाल की जाती है ये पौधा ज्यादा पानी भी नहीं मांगता है वहीं इस एक पेड में 50 से 120 फल तक आते हैं तो किसान भारियों के लिए इस फल की खेती काफी फायदे मन है अब आपको बताते हैं कि ये फल बिमारियों को कैसे खत्म करता है ये फल डाइबेटीज, अस्थमा जैसी बिमारियों के लिए राम बार आउशदी है वहीं इस फल में मिलने वाले विटमिन B और C के साथ केलशियम, आईरन जैसे तत्व अधिका मात्रा में पाए जाती है यही वज़ा है कि ये फल मोटे लोगों के लिए काफी फायदे मन्द है वहीं इस फल को खाने वालों का हाट और लिवर मजबूत रहता है साथ ही ये फल आखों की रोशनी के लिए काफी अच्छा मात्राइब